किसान भाइयों, आपने तो ज़रूर लिहोसिन का नाम सुना होगा। अगर आपका गेहूँ गिरने वाला हो गया है, अगर पचपन दिन का है तो इसमें कैसे उपयोग करना चाहिए, अगर अस्सी दिन का है तो भी उपयोग करना चाहिए और इसका कितना मात्रा करना चाहिए। अगर गेहूँ आपका मतलब बाली अगर पचपन दिन पे चला गया है और आपका थोड़ा मतलब उसके अंदर भ्रूण बनना स्टार्ट हो गया है तो आप कर सकते हैं। और एक जो पत्ता आता है, अंत वाला पत्ता, जिसे एकदम अच्छा तरह से वो निकल जाता है, उसी के साथ बाली निकलता है अंत लेट लीफ वाला, तो वो अगर दिखाई दे रहा है तो फिर भी ये स्प्रे करना है। और कितना मात्रा करना है, कैसे करना है, सारे चीज़ के बारे में फुल डिटेल बताएँगे। इसलिए मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ऐसे तो बहुत सारा पीजीआर का नाम है, लेकिन लिहोसिन का आजकल नाम खूब हो रहा है और लिहोसिन का उपयोग लोग किसान भाई खूब करते हैं। ऐसे तो लिहोसिन या कोई चीज़ का होता है स्प्रे, वो मात्रा आप देख लीजिएगा। ऐसे तो मैं बता दूँगा, उतना ही कीजिए। अगर आप अच्छा वेराइटी लगाए हुए हैं, लेट वेराइटी है तो वो आप देख लीजिएगा लेट वेराइटी का कब आता है। अगर मतलब अगात वाला लगा रहे हैं, कोई 130-40 दिन का भी लगाते हैं, कोई डेढ़ सौ दिन का लगाते हैं, जैसा जो लगाते हैं वैसा देख लीजिएगा। उनका थोड़ा कम होता है, और कम दिन वाला का कम और ज़्यादा दिन वाला का ज़्यादा रहता है। ऐसे तो लिहोसिन का लिहोसिन का मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। ऐसे तो उसे आलू में भी उपयोग किया जाता है, लेकिन गेहूँ के लिए जैसे ही आपका गेहूँ का पत्ता जो है वो मतलब पचपन दिन का हो गया है तो आप स्प्रे कर सकते हैं। स्प्रे आपको करने के लिए पहले आप देख लीजिएगा मौसम साफ़ होना चाहिए। ऐसे तो देखा गया है पीजीआर के रूप में खूब लोग स्प्रे करते हैं और ये सारा चीज़ मैं सभी यूनिवर्सिटी का रिकमांड रहता है। वो लोग ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए ऐसा करते हैं जो उनका मतलब गेहूँ ज़्यादा ना झुके ना गिरे, इसके लिए ये काम करते हैं। जैसे ही आप इसका स्प्रे कीजिएगा तो उसका जो है लीफ छोटा होने लगेगा, ऊपर अंत वाला लीफ, और वो जो नोड होता है वो भी छोटा होने लगेगा, थोड़ा ही नज़दीक नज़दीक नोड बन जाएगा और बाली तुरंत फेंकेगा, जिससे ये होता है आपको समय में मतलब उसको पुष्ट बना देता है और नीचे का जड़ जो होता है उसे मोटा कर देता है। नीचे का जड़ जैसे ही मोटा हुआ, कोई चीज़ में नीचे का जड़ जैसे ही मोटा होगा और वो गांठ बना देता है और जड़ का मतलब स्पेस दो अगर कल्ले हैं तो स्पेस कम कर देता है, थोड़ा मोटा कर देता है और प्लांट को थोड़ा नीचे करता है, मतलब ग्रोथ एकदम रोक देता है और वही से मोटा करने लगता है, उससे कोई असर नहीं पड़ता है। असर के नाम पे कुछ नहीं, लेकिन ये होता है जो आपका प्लांट एकदम शुद्ध मोटा हो जाता है और जिससे आपका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होता है। और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा इसलिए होता है जो क्योंकि मोटा हो गया तो आपको बाली उतना ही अच्छा निकलेगा, बाली में कोई असर नहीं पड़ेगा, बाली आपका ठीक रहेगा और वो एकदम अच्छा तरह से आप कटाई करने में भी ठीक रहता है और उसमें यील्ड भी ज़्यादा आता है, क्योंकि पीजीआर का स्प्रे कर दीजिए। उसके साथ अगर कोई चीज़ मिलाना चाहते हैं तो आप मिला सकते हैं, कोई भी खाद मिला सकते हैं, इसका कोई वो नहीं रहता है। लिहोसिन के साथ आप दूसरा खाद भी मिला सकते हैं। और गेहूं के लिए तो ये एक सौ परसेंट लाभदायक होता है। और ये आप दो ग्राम मतलब एक लीटर पानी में आप उपयोग कीजिएगा। आप उसी के हिसाब से आप जितना ये कर, कर रहे हैं उतना वो अपना लगा लीजिएगा और हिसाब देख लीजिएगा और उसे स्प्रे कर दीजिए। और दिन के समय कीजिएगा, अभी तो धूप नहीं रहता है, धूप भी नहीं रहता है, पाला का भी थोड़ा समस्या रहता है, तो आप दिन में अच्छा धूप निकल जाए तब कीजिएगा पचपन दिन पे और अस्सी पचासी दिन पे, अगर उससे ज़्यादा हो अस्सी दिन पे और उससे ज़्यादा पे नहीं कीजिएगा। अगर उतना दिन का हो गया है तो छोड़ दीजिए, लिहोसिन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो लोग तो ज़्यादा से ज़्यादा खेती करते हैं, वो लोग का ये देना ज़रूरत हो जाता है, क्योंकि वो लोग के पास गर्मी का मौसम वहाँ रहता है। अभी तो कितना का अभी पचपन मतलब बाईस दिन का मतलब तीस दिन चालीस दिन का हुआ है, तो वो लोग तो थोड़े देंगे वो, क्योंकि ठंड का मौसम है, ठंड में उतना ज़्यादा असर नहीं पड़ता है, तो वो लोग लिहोसिन का नहीं पछात वाले दे सकते हैं, अगात वाले का ये सब रहता है। धन्यवाद, इतना देर वीडियो देखे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब।